नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग? भाई जैसे कि हमारे मध्य प्रदेश का जो टॉपिक चल रहा है, इसमें हमने स्टार्ट किया भाई मध्यप्रदेश के पर्यटन स्थल। भाई ये हमारा टॉपिक चल रहा है, ठीक है। तो ये जो हमारा पर्यटन स्थल वाला टॉपिक है, ये आपका दर्शनीय स्थल वाला टॉपिक है, इसमें से एक क्वेश्चन फिक्स आता है भाई। आप चाहे mppolice का पेपर उठा के देखो या एमपीएसआई या एमपीपीएससी, एक क्वेश्चन आपको डेफिनेटली यहां से मिलना ही है। तो भाई जब मालूम ही है कि एक क्वेश्चन आना है तो भाई क्यों नहीं इसको दिमाग में फिट कर लें, ठीक है। इसलिए इसी पर्यटन स्थल को भाई आज हम आगे बढ़ाएंगे, तो आपको ध्यान से समझना है। पर्यटन स्थल भाई मैंने पर्यटन विभाग भी पढ़ा चुका हूं, कब इसकी स्थापना हुई है, मध्य प्रदेश में पर्यटन स्थल कितने हैं, उनकी संख्या कितनी है, अंतर्राष्ट्रीय स्थल के कितने हैं, ये सारी चीज़ें मैं पढ़ा चुका हूं। और पर्यटन स्थल में बहुत सारे पर्यटन स्थल भी बोल चुका हूं, ठीक है। तो उसी में भाई जो बच गए हैं उसको आज हम कंप्लीट करेंगे, जिसमें सबसे पहला जो है ये भाई आपका पचमढ़ी, ठीक है। पचमढ़ी किस जिले में पड़ता है भाई? आपके होशंगाबाद। भाई ये आपको ध्यान रखना है एकदम, आपके होशंगाबाद जिले में पड़ता है पचमढ़ी। और पचमढ़ी मध्य प्रदेश का पहला हिल स्टेशन है भाई। पचमढ़ी मध्य प्रदेश का पहला हिल स्टेशन है, ये मैं पहले भी आपको बोल चुका हूं। पचमढ़ी जो है भाई आपका, अगर बात करूं मैं इसकी खोज की, तो इसकी खोज अठारह सौ बासठ में जेम्स फॉर्सिथ के द्वारा की गई, ठीक है। आपके कैप्टन जेम्स फॉर्सिथ थे जिन्होंने अठारह सौ बासठ में पचमढ़ी की खोज किया। नॉर्मल जो पचमढ़ी है, इस शब्द का तात्पर्य होता है भाई पांच कुटिया से, ठीक है। पांच कुटिया का मतलब यहां स्थित पांच भाई गुफाएं हैं। भाई आपके पचमढ़ी में पांच गुफाएं हैं भाई, उन गुफाओं को भाई पांच कुटिया और इसी के नाम पे इसका नाम पड़ा भाई पचमढ़ी। पचमढ़ी, पच मतलब पांच, मणि मतलब कुटिया, तो उसी से इसका नाम पचमढ़ी पड़ा है भाई। खोज अठारह सौ बासठ में हुई है, जेम्स फॉर्सिथ के द्वारा की गई है भाई आपके पचमढ़ी। पचमढ़ी में आपके पांडव जो हैं, जिस समय उनको वनवास हुआ था ना भाई, तो पांडव जो है ये एक साल तक यहां रुक चुके हैं पचमढ़ी में, इसलिए आपकी पांडव गुफा भी मिलेगी पचमढ़ी में। भाई आपने सुना होगा भाई पचमढ़ी को तो हम काफी समय से पढ़ते आ रहे हैं यार, नौवीं दसवीं में भी पढ़ा है। पचमढ़ी को सतपुड़ा की रानी भी कहते हैं, ये भी आपने पढ़ा है। हमारे मध्य प्रदेश की ग्रीष्मकालीन राजधानी भी पचमढ़ी ही है।
इसके अलावा इसी पचमढ़ी में हमारे मध्य प्रदेश की सबसे ऊंची चोटी भी है भाई ये, क्या नाम है उसका? धूपगढ़। हाइट कितनी इसकी? 1350 मीटर, ठीक है। तो मध्य प्रदेश की सबसे ऊंची चोटी धूपगढ़ भी आपकी यहीं पे स्थित है पचमढ़ी में। अच्छा, इसको सनसेट पॉइंट भी बोलते हैं मध्य प्रदेश का। आपका जो धूपगढ़ है ना भाई, उसको सनसेट पॉइंट भी कहते हैं आपके मध्य प्रदेश का। 1350 मीटर हाइट है आपके धूपगढ़ की। तो इतनी चीजें भाई आपके पचमढ़ी से संबंधित आपको याद रखनी है। अच्छा, किस मार्ग में पड़ता है? तो मुंबई हावड़ा रेल मार्ग, आपने देखा होगा भाई, जो गया है पचमढ़ी उसको पता है मुंबई हावड़ा रेल मार्ग पे स्थित है आपका पचमढ़ी। भाई यहां से आप हावड़ा पकड़ो सीधे, आप उतरोगे भाई आपका पिपरिया, पिपरिया से आप जा सकते हो जिप्सी पकड़ के सीधा पचमढ़ी। ये जो गया भाई उसको पता है, ठीक है। तो ये आपका जो पचमढ़ी है, यहाँ पे स्थित पर्यटन स्थल कौन कौन से हैं भाई? अगर आप जाओ वहाँ पे घूमने, विजिट करने आप जब जाओ तो आपको पता होना चाहिए कि भाई यहाँ पे स्थल कौन कौन से हैं पर्यटन, उन्हीं की भाई मैं बात करूंगा। इसमें पहला तो आपका पांडव गुफा, पांडव गुफा भाई यहाँ पे, ठीक है, आपके पांडव रुक चुके हैं यहाँ पे। पांडव गुफा के बाद चौरागढ़ चोटी है, इसके बाद जटाशंकर गुफा, ठीक है, जटाशंकर गुफा के बाद भाई सरदार गुफा, इको पॉइंट, इको पॉइंट भी भाई यहीं पे आपका, ठीक है। इसके बाद अच्छा मैं बोल देता हूं, आप इसको लिख ले, लिख लो, लिख लेंगे भाई। पांडव गुफा तो है आपका, चौरागढ़ चोटी है, जटाशंकर गुफा है, सरदार गुफा है, इको पॉइंट है। इसके अलावा भाई मैं धार्मिक वाले पॉइंट में बता चुका हूं, यहाँ पे रोमन कैथोलिक चर्च भी है, ईसाई धर्म से संबंधित रोमन कैथोलिक चर्च भी आपका पचमढ़ी में है, ठीक है। प्रियदर्शनी पॉइंट है, प्रियदर्शनी पॉइंट भी आप गए होंगे, ये भी आपको मिलेगा। इसके अलावा अलावा आपको मधुमक्खी झरना मिलेगा, अप्सरा झरना मिलेगा, रजत झरना मिलेगा और बहुत सारी झीलें भी हैं भाई आपके पचमढ़ी में। जो मेन मेन पॉइंट है भाई, वो मेन मेन पॉइंट आपको इतने याद रखना है बिल्कुल, ठीक है। प्रियदर्शनी पॉइंट भी आपको याद रखना है। तो ये जो सारी चीज़ें हैं भाई किससे संबंधित थी आपकी? पचमढ़ी से। तो पचमढ़ी आपको याद रखना है पर्यटन स्थल में, बहुत इंपॉर्टेंट है भाई। मुंबई हावड़ा रेल मार्ग पे आता है, ठीक है। पचमढ़ी के बाद भाई दूसरा मैं स्थल की बात करूंगा, मांडू।
जल्दी बताओ कहां पड़ता है आपके? धार में पड़ता है मांडू। ठीक है, तो मांडू धार का किला आपने सुना होगा, मांडू धार आपने पढ़ा होगा। इसी मांडू धार में भाई सबसे पहले मैं स्थलों की बात करूं तो रानी रूपमती का महल, ठीक है, रानी रूपमती का महल आप जा चुके होंगे मांडूधार में। इसका निर्माण बाज बहादुर ने करवाया था भाई। भाई आपके जो बाज बहादुर थे उन्होंने रानी रूपमती के महल का निर्माण करवाया था, जहां से भाई नर्मदा जी के दर्शन होते हैं। आप गए हो तो नर्मदा जी के दर्शन करने के लिए भाई इस महल का निर्माण करवाया गया था बाज बहादुर के द्वारा। ठीक है, तो रानी रूपमती का महल मांडूधार। इसके अलावा होशंग शाह का मकबरा, ठीक है, होशंग शाह का मकबरा भी भाई यहीं पे है मांडूधार। अब्दुल शाह चंगल का मकबरा ये भी आपको यहीं मिलेगा। जहाज महल है, हिंडोला महल, अशरफी महल, जामा मस्जिद। ठीक है भाई, ये इतने स्थल आपको माइंड में फिट कर लेना है, इतने स्थल आपको याद होने ही चाहिए भाई मांडूधार से संबंधित। रानी रूपमती का महल, होशंग शाह का मकबरा, अब्दुल शाह चंगल का मकबरा, ये तो मैं दो तो आपको पढ़ा चुका हूं। ठीक है, जहाज महल है, हिंडोला महल है, अशरफी महल है, जामा मस्जिद है। तो ये सारे के सारे जो स्थल हैं भाई आपके पर्यटन स्थल कहाँ मिलेंगे आपको? मांडू धार में। तो मांडू धार में आपको इतना याद रखना है। ठीक है, तीसरा पर्यटन स्थल की अगर मैं बात करूं भाई तो तीसरा यहाँ पे खजुराहो। कहां पड़ता है भाई आपका? छतरपुर। जब खजुराहो तो आपने नाम सुना ही होगा भाई, सबसे ज्यादा पर्यटन अगर कहीं पे आते हैं पर्यटक मध्य प्रदेश में तो खजुराहो में ही आते हैं सबसे ज्यादा। ठीक है, सबसे ज्यादा पर्यटक खजुराहो में आते हैं भाई आपके। खजुराहो जो है ये चंदेलों की राजधानी भी रह चुकी है। आपने मध्य प्रदेश का इतिहास पढ़ा है तो उस इतिहास में भाई चंदेल वंश पढ़ते हैं हम, तो चंदेलों की राजधानी भी रह चुकी है आपकी खजुराहो, जहां चंदेलों ने 950 से 1050 के बीच में पिचासी मंदिर का निर्माण करवाया था भाई, 85 मंदिर, इतने मंदिर बनवाया था भाई चंदेलों ने। किस बीच? 950 से 1050 ईस्वी में।
लेकिन वर्तमान में देखा जाए तो मात्र 25 मंदिर मिलते हैं भाई, इससे ज्यादा मंदिर नहीं है यहाँ पे। अब निर्माण कितने को करवाया था? पिचासी का, लेकिन वर्तमान में कितने मिलते हैं देखने को? 25 मंदिर, मात्र 25। ठीक है, तो भाई ये आपका खजुराहो। अच्छा, पर्यटन स्थल देख लो अब यहाँ पे खजुराहो में भाई जो आपके पर्यटन स्थल हैं कौन कौन से हैं खजुराहो में, तो वो आपको याद रखने हैं। सबसे पहले तो आपका चौसठ योगिनी मंदिर, इसके बाद चतुर्भुज मंदिर, तीसरा नंदी मंदिर, कंदरिया महादेव का मंदिर, इसके बाद आदिनाथ, विश्वनाथ, पार्श्वनाथ और लक्ष्मण मंदिर। ठीक है, तो ये इतने पॉइंट भाई आपको खजुराहो से संबंधित याद रखना है। आपका जो खजुराहो है छतरपुर में पड़ता है, इस खजुराहो में भाई इतने स्थान आपको याद रखने हैं। ठीक है, कौन कौन से? चौसठ योगिनी मंदिर है, चतुर्भुज मंदिर है आपका, नंदी मंदिर है, कंदरिया महादेव का मंदिर है आपका, आदिनाथ, विश्वनाथ और पार्श्वनाथ का मंदिर, और इसके बाद कौन सा मंदिर आप याद रखोगे? लक्ष्मण मंदिर। ठीक है, तो ये जो है भाई आपके खजुराहो से संबंधित स्थल है। तो खजुराहो में भाई आपको इतने बिल्कुल याद रखना ही है। ठीक है, इसके बाद देखेंगे भाई हम सांची। सांची किस जिले में पड़ता है भाई आपका? रायसेन जिले में पड़ता है। और सांची जो है भाई ये किस धर्म से संबंधित स्थल है, तो ध्यान में आना चाहिए भाई बौद्ध धर्म से संबंधित स्थल है। बौद्ध धर्म से संबंधित स्थल क्यों है? क्योंकि सांची में बौद्ध स्तूप हैं। स्तूप तो समझते होंगे ना भाई, जिसने इतिहास में सम्राट अशोक को पढ़ा है वो समझ जाएगा भाई तुरंत। यहां पे बौद्ध स्तूप हैं सांची में। आपके जो गौतम बुद्ध हैं, उन गौतम बुद्ध के दो शिष्य हैं भाई, एक है आपका मोगलायन और दूसरा है सारिपुत्र। ठीक है, तो गौतम बुद्ध के दो प्रिय शिष्य महाबोध मोगलायन और दूसरा सारिपुत्र, इन दोनों की अस्थियां रखी हुई हैं भाई यहां के स्तूपों में। आपके जो सांची के स्तूप है ना, वहां पे मोगलायन और सारिपुत्र की अस्थियां रखी हुई हैं। किसके शिष्य हैं भाई ये दोनों? आपके गौतम बुद्ध के शिष्य हैं।
तो सांची में टोटल स्तूपों की संख्या कितनी है? तीन। और इन तीनों स्तूपों का निर्माण किसने करवाया था? सम्राट अशोक ने। महान सम्राट अशोक बोलते हैं भाई उसको। तो सांची में आपके जो स्तूप है ना भाई, इनका निर्माण सम्राट अशोक ने करवाया था। इसलिए आपके दिगंबर यहां पे जो बौद्ध हैं भाई, उनसे संबंधित स्थल है आपका सांची। आया समझ में? तो भाई बिल्कुल आपको ये याद रखना ही है। सांची किस जिले में पड़ता है भाई आपका? रायसेन। आपके इटारसी झांसी रेल मार्ग पे स्थित है। इटारसी और झांसी रेल मार्ग के बीच में पड़ता है भाई आपका सांची रायसेन। बौद्ध स्तूप है, किसने निर्माण करवाया था भाई आपका? अशोक ने, क्योंकि वह बौद्ध अनुयायी था, बौद्ध धर्म को मानने वाला था। ठीक है, इसके बाद भाई अगला आपका विदिशा। विदिशा या बेसनगर या भेलसा, ये तीन नाम है भाई आपके विदिशा के। ठीक है भाई, विदिशा को आप बेसनगर भी बोल सकते हो, भेलसा भी बोल सकते हो। ठीक है, ये आज के प्राचीन नाम है विदिशा के। अच्छा, विदिशा जो है एक समय में विदिशा भाई इसको ध्यान से समझना है, आपके जो सम्राट अशोक थे, अगर मैं बोलूं सम्राट अशोक के बारे में, तो ये शासक बनने के पहले, सम्राट यानी राजा बनने के पहले अशोक जो था भाई ये राज्यपाल था। और कहां का राज्यपाल था? तो ये राज्यपाल था उज्जैन का। तो अशोक जब उज्जैन का राज्यपाल था, उज्जैनी नगरी का जब राज्यपाल था, तो इसको विदिशा की एक श्रेष्ठी की पुत्री, श्रेष्ठी का मतलब होता है व्यापारी, मैं यहां लिख देता हूं श्रेष्ठी, श्रेष्ठी का मतलब होता है व्यापारी। तो व्यापारी की पुत्री थी महादेवी, इससे प्यार था भाई किसको? अशोक को। और इतना गहरा प्यार था ना भाई कि डेली ये उज्जैन से विदिशा अप डाउन करते थे भाई साहब, डेली आते जाते थे। एमएसटी बनवा लिया भाई कुल मिला के, डेली जा रहे हैं। कहां जा रहे हैं डेली? विदिशा। जबकि सम्राट अशोक जो थे भाई उस समय राजकुमार थे, राज्यपाल थे। कहां के राज्यपाल थे? उज्जैन के। लेकिन उज्जैन से डेली जा रहे हैं भाई ये आपके विदिशा। क्यों जा रहे हैं भाई? प्यार है। किससे? महादेवी से। और महादेवी किसकी पुत्री है? एक व्यापारी की पुत्री है, एक श्रेष्ठी की पुत्री है। ऐसा नहीं प्यार ही था भाई, विवाह भी किया इनसे, शादी भी किया है, और शादी के बाद महादेवी प्रकार का सिक्का भी चलाया है इनके नाम का अशोक ने।
ठीक है, तो एक समय में भाई ये काफी अप डाउन करते थे विदिशा सम्राट अशोक। इनके बाद भाई आपने इतिहास में पढ़ा होगा अग्निमित्र शुंग, शुंग वंश का शासक था ये। शुंग वंश आपने पढ़ा होगा भाई इतिहास में। तो अग्निमित्र शुंग विदिशा का शासक रह चुका है और जिस समय अग्निमित्र विदिशा का शासक था, विदिशा का राजा था, इस समय इसके दरबार में एक यूनानी राजा, उस राजा का नाम है एंटियालकिडास। इस राजा ने अपना एक दूत भेजा था इसके दरबार में, विदिशा में। एक बार फिर से सुनिए ध्यान से, जिस समय विदिशा का शासक शुंग वंश का था अग्निमित्र शुंग, उस समय इनके दरबार में एक यूनान के शासक एंटियालकिडास ने एक दूत भेजा था। ठीक है, और इस दूत ने विदिशा में गरुड़ स्तंभ स्थापित करवाया है। ये तो आपने बहुत सुना होगा भाई, विदिशा में गरुड़ स्तंभ है। और ये जो गरुड़ स्तंभ है ये एक दूत ने स्थापित करवाया था, और वो कहां से आया था भाई? यूनान से आया था, एंटियालकिडास के दरबार से आया था। और आज का क्वेश्चन यही है भाई कि जिसने विदिशा में गरुड़ स्तंभ स्थापित करवाया है उस दूत का नाम क्या है? जो विदिशा आया था ना भाई अग्निमित्र के दरबार में, यूनान से आया था भाई वो दूत, उसने गरुड़ स्तंभ स्थापित करवाया है, तो उसका नाम क्या है जिसने गरुड़ स्तंभ स्थापित करवाया था? ठीक है, तो आज भाई आपको ये कमेंट करके बताना है कि आखिर गरुड़ स्तंभ जो है ये किसने स्थापित करवाया था। आया समझ में? तो विदिशा से संबंधित भाई इतनी चीजें आपको याद रखना है। और लास्ट है भाई आपका भेड़ा घाट, और भेड़ा घाट जो है कहां पड़ता है भाई? आपके जबलपुर में पड़ता है, जहां बावन नदियों का संगम माना जाता है। कितनी नदियां? बावन नदियां। जहां पे आपके महर्षि भृगु मुनि ने तपस्या भी की थी जबलपुर में। ठीक है, तो आपका भेड़ा घाट आपको याद रखना है, बावन नदियों का संगम। अगर मैं स्थलों की बात करूं तो सबसे पहले तो आपको समझ में आ ही जाएगा धुआंधार जलप्रपात। ये आप घूम के आए होंगे भाई जबलपुर में, धुआंधार जलप्रपात है। इसके बाद बंदर कूदनी भी यहीं पे है, भेड़ा घाट में ही है। ठीक है, सफेद संगमरमर या व्हाइट संगमरमर। ठीक है, चौसठ योगिनी मंदिर, भी यहीं पे है आपका, ठीक है। तो आपका भाई बंदर कूदनी है, धुआंधार जलप्रपात है, इसके बाद बंदर कूदनी है, चौसठ योगिनी मंदिर है, ये सब आपके भेड़ाघाट जबलपुर से संबंधित है। आया समझ में? तो भाई इतने टॉपिक आपको पूरे की पूरे कंप्लीट करना ही है। अगर आप MP police, MP PSC, MP SI के क्वेश्चन पेपर उठा के देखोगे तो यहां से आपको एक या दो क्वेश्चन डेफिनेटली मिलना है। आया समझ में? तो जल्दी से जल्दी भाई इस वीडियो को आप शेयर करें, जितना हो आप इसको शेयर करें, ताकि आपके जितने भी दोस्त हैं भाई सभी को इसका लाभ मिल सके, ठीक है। और लाइक कमेंट भाई जरूर करना। धन्यवाद।